Hi twelfties, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज की इस वीडियो में हम अपने redemption of debenture चैप्टर को आगे बढ़ाएंगे। इससे पहले वाली वीडियो दो बन चुकी हैं, जिसमें फर्स्ट वीडियो में हमने डीआरआर डीआरआई का कंसेप्ट समझा, यानी कि Debenture रिडेम्पशन रिजर्व किसे कहते हैं, कब बनाया जाता है और इन्वेस्टमेंट कब करी जाती है। सेकेंड वीडियो में हमने इस चैप्टर की बेसिक जनरल एंट्री सीखी है, तो अगर आपको ये चैप्टर नहीं आता तो आप पार्ट बाय पार्ट सीख सकते हो। थर्ड वीडियो है गाइज ये, जिसमें हम लोग एक इसका मेथड सॉल्व करेंगे। cbse के सिलेबस के हिसाब से हमें दो मेथड गिवन है, लमसम एंड इंस्टॉलमेंट। दो मेथड कट रखे हैं हमारे, ठीक है। तो दो मेथड गिवन है, लमसम एंड इंस्टॉलमेंट। तो आज हम lump sum method से क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, जो कि t s grewal का एग्जाम्पल नंबर फाइव है। अगर आपके पास कोई भी ऑथर की बुक है, डजेंट मैटर, आपको मेन है क्वेश्चन समझना, कैसे सॉल्व किया जाता है, कैसे डेट्स ली जाती है, उनको सीखना। तो वही चीज़ आज हम सीखेंगे। क्वेश्चन आपके सामने है। तो सबसे पहले तो क्वेश्चन में मैंने आपको एक चीज़ बोली है कि वो आपको कंफ्यूज करेंगे, आपको बोलेंगे कि डीआरआर का कितना अमाउंट ट्रांसफ़र करें, लेकिन कंपनी को देखकर हमें डीआरआर और डीआरआई बनाना होता है। सबसे महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट बात यह है। तो हमें कैसे पता चलेगा कि इस कंपनी में डीआरआर और डीआरआई बनता है या नहीं बनता? तो देखो, पहली शर्त ये होती है कि अनलिस्टेड कंपनी होनी चाहिए। दूसरी शर्त ये होती है कि नॉन लिखा होना चाहिए कंपनी का। तो देखो, JK paper limited and unlisted and non NBFC HFC. NBS NBFC बोले तो non banking finance company, HFC बोले तो हाउसिंग फाइनेंस कंपनी, ठीक है। तो ये दोनों ही नहीं है, उनके आगे नॉन लिखा है, तो यानी कि हमारी जो दो शर्तें थी, एक अनलिस्टेड की और एक नॉन की, दोनों ही पूरी हो रही है, ठीक है। तो अब इस केस में गाइस हम लोग डीआरआर और डीआरआई दोनों बनाएंगे। अदरवाइज सिर्फ लिस्टेड कंपनी होती है जिसमें डीआरआई बनता है, डीआरआर नहीं बनता। तो वो चीज़ मैं बेसिक कंसेप्ट में सिखा चुकी हूँ, ज़रूर देखना। एक अनलिस्टेड और एक नॉन दोनों लिखा होगा तब डीआरआर और डीआरआई दोनों बनेगा, ध्यान रखना। आगे वो क्या कहते हैं कंपनी के बारे में, had a ten thousand eight percent debenture. कितने Debenture है उनके पास? टेन थाउजेंड Debenture है। कितने का एक Debenture है? सौ रुपये का। तो टोटल जो पैसा ड्यू हो रहा है that is ten lakh rupees company ने चुकाना है। आउटस्टैंडिंग कब हो रहा है गाइस? इकतीस मार्च दो हज़ार बीस को, which are due on redemption on thirty first Jan two thousand twenty one. भाई बीस में पैसा उनका देने वाला हो गया था, बट हम कब दे रहे हैं? नेक्स्ट ईयर के इकतीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस में। It was decided to transfer amount to DRR on इकतीस मार्च दो हज़ार बीस को हमें डीआरआर का अमाउंट ट्रांसफर करना है।
तो 31 मार्च 2020 को हम डीआरआर का अमाउंट ट्रांसफ़र करेंगे, ठीक है। तो अगर आपको डेट गिवन नहीं होती तो आप कौन सी लेते, तो वो भी मैं आपको सिखाती हूँ कि देखो अगर डेट गिवन नहीं है, हमने पैसा कब चुकाना है, देखो 31 जनवरी 2021 को चुकाना है ना। इससे पहले मार्च कब आया होगा, इससे पहले मार्च आया होगा 31 मार्च आया होगा 2020 में, क्योंकि 21 का तो अभी आना बाकी है। और 31 मार्च 2020 का नेक्स्ट डे क्या होता है, फर्स्ट अप्रैल 2020। तो इस दिन हमारा डी आर आर बनता है और इस दिन हमारा डी आर आई बनता है, ठीक है। ये चीज़ ध्यान में रखना। अगर आपको डेट्स गिवन ना हो डी आर आर और डी आर आई की, तब आपको इस तरीके से डेट लेनी होती है, जब ड्यू हो रहा है उससे पहले वाला मार्च, ठीक है, ओके। अब हम आगे बढ़ते हैं। डीआरआर यानी कि Debenture रिडेम्पशन रिजर्व में कितना पैसा ट्रांसफर होगा और कहाँ से होगा, तो क्योंकि हमें क्वेश्चन में क-, कुछ भी नहीं बोला तो हम पैसा लेंगे सरप्लस से, that is balance in statement of P N L account, right. इसे हम डेबिट करेंगे टू, कहाँ पैसा ट्रांसफर करेंगे हम, debenture redemption reserve account. Narration में क्या लिखेंगे, being amount transfer to DRR, ठीक है, यानी कि Debenture रिडेम्पशन रिजर्व अकाउंट में कितना जाएगा गाइस, 10 लाख का 10%, डीआरआर का रेट क्या होता है 10%, तो यहाँ आ जाएगा आपका 1 लाख रुपीस, ठीक है। सेकेंड एंट्री होगी हमारी डीआरआई बनाने की, जो कि फर्स्ट अप्रैल को दी जाएगी। फर्स्ट अप्रैल 2020 में हम Debenture रिडेम्पशन इन्वेस्टमेंट करेंगे। देखो आपको नरेशन अपनी कॉपी में ज़रूर लिखनी है वरना मार्क्स कटेंगे। Debenture redemption investment account debit होगा, इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, एसेट बन रहा है, डेबिट किया। हमारे बैंक से पैसा जा रहा है, बैंक को क्रेडिट कर दिया। कितना इन्वेस्टमेंट कितने की होती है, तो D R R ten percent है तो डी आर आई फिफ्टीन परसेंट, तो 10 लाख का 15% होगा गाइस 1,50,000, ठीक है, क्लियर है, बीइंग इन्वेस्टमेंट मेड, ओके। अब इसके बाद हम नरेशन लिख देंगे, ये हो गया। अब हम सीधा आएंगे गाइस, देखो हमने डी आर आर भी बना दिया, डी आर आई भी बना दिया। अब आते हैं उनको पैसा देने की बात, तो अब हम सीधा पहुंचेंगे 31 जनवरी पर। 31 जनवरी 2021 पहुंच गए। तो सबसे पहले जो इन्वेस्टमेंट हमारे पास थी उसका पैसा हम वापस लेंगे, तो हमारे पास बैंक में पैसा आ जाएगा, बैंक अकाउंट हमारा डेबिट हो जाएगा। टू कहाँ से पैसा आया, Debenture रिडेम्पशन इन्वेस्टमेंट अकाउंट से। इन्वेस्टमेंट रियलाइज हो गई हम लोगों को, तो कितना पैसा आएगा 1,50,000, जितने की इन्वेस्टमेंट करी इतनी उतना ही आ गया। अब हमें Debenture होल्डर्स को उनका पैसा देना है, तो ड्यू करना सबसे पहले है। तो ड्यू करने की एंट्री क्या होगी, आपके कौन से डिबेंचर्स थे, 8% डिबेंचर्स थे, तो 8% Debenture अकाउंट को हम डेबिट करेंगे और Debenture होल्डर्स को हम क्रेडिट करेंगे, ठीक है।
कितना पैसा उन्हें देना है, तो हमने तो पूरा दस लाख रुपए देना है, तोड़ तोड़ के तो हम नहीं दे रहे, तो पूरा दस लाख रुपए इनको ड्यू कर देंगे। अब आएगी इनको पे करने की बात, तो पे करने के लिए नॉर्मल एंट्री है debenture holder account debit to bank account. कितना आ जाएगा गाइस, दस लाख रुपए। एंड अब सिर्फ लास्ट एंट्री होगी, वो क्या होती है, जब हम अपने डीआरआर, जो ये डीआरआर बनाया था, इसका पैसा जनरल रिजर्व में ट्रांसफर करते हैं। तो वो एंट्री मैं आपको यहाँ करके बताती हूँ। सेम डे ही होगी, इकतीस जनवरी को ही दो हज़ार इक्कीस में हम अपने डीआरआर अकाउंट को डेबिट करेंगे और ये पैसा किस में ट्रांसफ़र कर देंगे, अपने जनरल रिजर्व अकाउंट में। कितना पैसा हमने था हमारा, एक लाख का बनाया था, जितने का डीआरआर बनाया था वही पैसा हमने ट्रांसफ़र करा है। हमने सारा दस लाख नहीं करा क्योंकि था ही नहीं डीआरआर में, तो जितना डीआरआर में पैसा था सिर्फ उतना ही ट्रांसफ़र किया है। तो गाइस आप इस क्वेश्चन से, बेसिकली इस क्वेश्चन से आप समझ सकते हो कि क्वेश्चन को करना कैसे है, कितनी एंट्रीज होनी है। फर्स्ट एंट्री आपकी डीआरआर की, देन डीआरआई की कर दी, अपनी जिम्मेदारी पूरी हो गई। अब आओ जब उनका पैसा चुकाना है तो सबसे पहले आप इन्वेस्टमेंट बेचोगे, इन्वेस्टमेंट बेचने के बाद आप डिबेंचर होल्डर्स को ड्यू करोगे, ड्यू करने पर उनको उनका पैसा दोगे। And the last entry is जब हम डीआरआर का पैसा जनरल रिजर्व में ट्रांसफ़र करेंगे। तो बस इतना करना होता है और हमें पूरे मार्क्स मिल जाते हैं। अगर फिर भी आपको कोई क्वेश्चन में कोई भी डाउट है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज करके पूछ सकते हो, आईडी है tabita massey, या फिर youtube पर कमेंट के थ्रू। Thank you.